Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Tazmeen Pathan, your science educator for class 9th and for class 10th. तो भाई जैसे कि मैंने आपको अभी अभी बताया कि बेटा मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ क्लास 9th और क्लास 10th की साइंस, वो भी फुल कंप्लीट डिटेल्ड कोर्स के साथ, जिसमें आपको मिल रहे हैं डेली प्रैक्टिस पेपर्स। स्टूडेंट्स अगर आप लोग cbse बोर्ड से आते हैं, हम आपको केजी से लेके क्लास 12 तक की free of cost classes provide कराते हैं। और अगर आप लोग स्टेट बोर्ड से आते हैं, जैसे कि MP board, UP board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board, तो हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं बेटा 6 से लेके क्लास 12 तक की free of cost classes. Students अगर आपको ई बुक्स एंड E-Notes चाहिए तो आपको लिंक मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाइए और जल्दी से उसको ग्रैब कर लीजिए। और आप हमें फॉलो कर सकते हैं बेटा through YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. जल्दी से जाकर आप उसको आ, क्या कर लीजिए, ग्रैब भी कर लीजिए, जिससे आपकी प्रिपरेशन में आपको और भी ज्यादा हेल्प मिलने वाली है। सो भाई विदाउट एनी फर्दर डिले शुरू करते हैं आज का धमाकेदार सेशन, जिसके अंदर बेटा हम लोग शुरू करने जा रहे हैं Physics का थर्ड chapter gravitation. तो कॉन्ग्रेचुलेशंस क्लास 9 स्टूडेंट्स कि हम लोग Physics के थर्ड चैप्टर पर आ चुके हैं। अभी तक मैंने आपको केमिस्ट्री में 3 चैप्टर्स करा दिए हैं बेटा, अगर आपने नहीं करे हैं आप कर सकते हैं, पूरी की पूरी प्लेलिस्ट का लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो भाई जल्दी इस सेशन को शुरू करते हैं। तो जल्दी से इसी बात पे क्या करना है, आपको अपना रजिस्टर निकालना है, चैप्टर का नाम डालना है बेटा क्या, gravitation. और आज का सेशन क्या होगा बेटा, आज का सेशन आपका प्योरली डेडिकेटेड है टू द Chapter Overview. क्या Chapter Overview? Chapter Overview क्या होता है? देखो मैंने आपको एक चीज बताई थी कि if you want to study anything, ठीक है, या if you if you want to like research on anything, तो आपके लिए सबसे पहले जरूरी है बेटा कि उस चीज के लिए आप प्लान सेट करते हैं, है ना। आप कुछ भी करने जा रहे हैं, मान लीजिए आप पढ़ाई को छोड़िए, आप लाइफ में भी बात कर लीजिए, मान लीजिए आपको कल कहीं कुछ काम है, है ना, आप तो जब आप काम कर रहे हैं तो आप ऑलरेडी उसको प्लान करते हैं, करते हैं नहीं करते हैं? बिल्कुल करते हैं प्लान। इसी तरीके से बेटा Chapter Overview क्यों लेकर आते हैं हम लोग यहाँ पे? मैं Chapter Overview हमेशा इसलिए लेकर आती हूँ जिससे मैं आपके दिमाग में इस चैप्टर का एक माइंड मैप सेट कर दूं कि आपको ये ये टॉपिक्स पढ़ने हैं, और जब आप वो टॉपिक्स पढ़ेंगे बेटा तब उसके बाद आपका ये चैप्टर हो चुका होगा पूरी तरीके से मास्टर, ठीक है। तो Chapter Overview का आपको टारगेट समझ में आता है कि ये क्यों जरूरी है बेटा? ये इसलिए ही जरूरी है क्योंकि जब आप चैप्टर को एक तरीके से ये जान लेते हैं कि इनके अंदर क्या-क्या टॉपिक्स हैं, तो जब वो टॉपिक्स आपके सामने डिटेल्ड सेशन के अंदर आएंगे तो आपके लिए बहुत आसान होगा उन टॉपिक्स को समझना। इसलिए Chapter Overview बहुत ही नेसेसरी चीज होती है। और जो दूसरी बात है बेटा कि ये इतनी बड़ी वीडियो नहीं होती है, सिर्फ 5-10 मिनट की होती है, तो आप इसको कभी भी अवॉइड ना करें, because Chapter Overview is the thing जिससे आपको ये पता चलेगा कि चैप्टर के अंदर क्या-क्या चीजें पढ़नी है। क्योंकि इसके बाद जब मैं आपको सेशंस कराती हूँ ना, तो मैं आपको बोलती हूँ कि हमने वो चीज मैं आपको बताई थी Chapter Overview में, है ना। तो कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो मैं आपको बताती हूँ आपको यहाँ पर ये करना है, इस टॉपिक में ये पढ़ना है, इस टॉपिक के साथ आपको ऐसे डील करना है। तो जल्दी से अपने सब स्टूडेंट्स को इस आ, मतलब कि सब फ्रेंड्स को, स्टूडेंट्स बोल रही हूँ, अपने सब फ्रेंड्स को बेटा इस सेशन को शेयर कर दीजिए, जिससे वो भी gravitation चैप्टर को मेरे साथ मास्टर्स कर सकें। तो भाई जल्दी से स्टार्ट करते हैं, चलिए।
तो topic to be covered, topic to be covered means बेटा कि हम इस चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहला लेक्चर आप तक आएगा बेटा gravitation. क्या? Gravitation. अब gravitation क्या होता है आप इमेजिन करो, ठीक है, चलो इमेजिन करते हैं कि मान लीजिए there is a tree here, okay, and, uh, सन, uh, यहाँ पे हम देखेंगे, ओह क्या बना रही हूँ मैं, ये सबसे एक मतलब जो, uh, फेमस है जहाँ से इनकी खोजी हुई थी, ठीक है, ऐसा कुछ, uh, ऐसा, ठीक है। अब ये कौन है? Apple, an apple on a tree, है ना। तो अब ये एप्पल भाई साहब गिर गए नीचे, ठीक है, ये गिर गए यहाँ पे। तो अब जब ये गिर गए यहाँ पे तो इनको गिरते हुए ना एक साहब ने देख लिया। अब आप बोलेंगे कौन थे वो, बताती हूँ ना मैं आपको। अब जब ये गिरे ऊपर से तो इनको गिरते हुए एक, अब जब ये गिर गए तो बेटा यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर तो वो स्पेस खाली हो गया, मतलब यहाँ पर थे पहले ये, अब ये नीचे की तरफ गिर गए, ठीक है। अब जब ये नीचे गिरे तो जो इन चीजों को देख रहे थे, ठीक है, अ पर्सन वाज सिटिंग एंड वो इन सब चीजों को देख रहे थे और उन्होंने एक चीज सोची, कौन थे ये बताऊंगी अभी कौन थे, तो उन्होंने एक चीज सोची कि ये ऊपर से नीचे क्यों गिरा, ये ऊपर क्यों नहीं गया, ये इनके दिमाग में आया। और कौन थे ये? ये थे the greatest of all, sir Isaac Newton, sir Isaac Newton, ठीक है। तो न्यूटन ने क्या किया, न्यूटन ने जब इन चीजों को देखा तो वो ये चीज सोचने लगे कि जब पेड़ से एप्पल गिरा तो वो नीचे ही क्यों गिरा, वो ऊपर क्यों नहीं गिरा। हाँ, ये इनके दिमाग में चीज आई और यहीं से बेटा डिस्कवरी हुई gravitation. सो मतलब कि ये एप्पल नीचे क्यों गिरा, ये एप्पल इसलिए नीचे गिरा बेटा क्योंकि नीचे यहाँ पे क्या है, अर्थ, ये अर्थ ही तो है ना, पूरी ग्राउंड है, ठीक है, अर्थ। तो हम ये देखते हैं बेटा आपका ये जो अर्थ है, अर्थ का कोई ऐसा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है क्या, अर्थ के पास कोई ऐसा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है जो इस एप्पल को नीचे की तरफ अट्रैक्ट कर रहा था। मतलब ये पेड़ से गिरा, जब ये पेड़ से गिरा तो ये नीचे ही क्यों गिरा, नीचे वाली चीज है, गिरा तो ये अपनी वजह से, ये पक गया था तो इसलिए गिर गया, ठीक है, बट ये नीचे ही क्यों गिरा, यहां पर बेटा कॉन्सेप्ट था gravitation का। तो gravitation क्या है बेटा, gravitation एक ऐसी फोर्स है, एक ऐसी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है बाय द अर्थ जो चीजों को टुवर्ड्स द अर्थ अट्रैक्ट करती है।
ठीक है, तो हम ये देखते हैं बेटा, ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है ना, जो इस एप्पल को नीचे गिरने पर मजबूर कर रही है, ऊपर नहीं जाने दे रही है, this force of attraction is called gravitation. इसी को क्या बोलते हैं बेटा हम लोग, इसी को हम लोग बोलते हैं gravitation. तो आपको आई होप चैप्टर का मतलब तो समझ में आ गया होगा कि चैप्टर का नाम gravitation क्या है, क्योंकि हम, हम इस चैप्टर के अंदर इन्हीं सब चीजों के बारे में पढ़ने वाले हैं। समझ गए? हम इन चैप्टर्स के अंदर इन्हीं सब चीजों को पढ़ने वाले हैं कि gravitation क्या होता है। तो बेटा मैंने आपको एक छोटा सा आइडिया दे दिया कि जब, अ, जो सर आइजैक न्यूटन थे, जब वो बैठे थे पेड़ के नीचे, तो उन्होंने देखा जो पेड़ से एप्पल गिरा तो वो नीचे ही क्यों गिरा, वो ऊपर क्यों नहीं चला गया। हाँ, तो मतलब कि वहीं से डिस्कवरी हुई बेटा कि there is a force of attraction, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं gravitation, जिसने इस एप्पल को नीचे की तरफ ही अट्रैक्ट किया। तो इसका मतलब क्या मैम, जितनी भी चीजें हैं अर्थ पर वो सब कुछ gravitation के इन्फ्लुएंस में है, फॉर श्योर। आप वॉक कैसे कर पा रहे हैं ऑन द ग्राउंड, कभी सोचा आपने कि आप उड़ क्यों नहीं पा रहे हैं? कभी सोचा? हम्म, आप नीचे कैसे स्टेबिलिटी से चल पा रहे हैं, आप गिर क्यों नहीं रहे हैं चलते चलते? क्योंकि स्टूडेंट यहाँ पर एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है बेटा, जिसको हम क्या बोलते हैं, gravitation. ठीक है, तो मतलब कि जितनी भी चीजें अर्थ पर हैं वो सारी की सारी किसके इन्फ्लुएंस में है बेटा, सारी की सारी gravitation के इन्फ्लुएंस में है। तो ये पूरा जो डिटेल सेशन इसका आएगा, अभी तो मैंने आपको चैप्टर का नाम बताया और पहला टॉपिक बताया कि मेरा पहला टॉपिक आने वाला है gravitation के ऊपर। ठीक है, तो इसका मतलब और भी ज्यादा डिटेल में होंगी वहां पे बातें, फॉर श्योर, इससे भी ज्यादा डिटेल में वहां पे हम बातें करेंगे। नेक्स्ट आते हैं बेटा यूनिवर्सल लॉ ऑफ gravitation. ठीक है बेटा, यूनिवर्सल लॉ ऑफ gravitation क्या है? एक लॉ दिया था न्यूटन ने, जिसको हमने बोला है यूनिवर्सल लॉ ऑफ gravitation. तो इस लॉ को हम लोग उस सेशन में देखेंगे। अभी मैं इसके बारे में कुछ नहीं बताऊंगी क्योंकि मैं इसका डिटेल आपको पढ़ाऊंगी। क्या बेटा, मैं आपको इसका डिटेल पढ़ाऊंगी पूरी तरीके से। नेक्स्ट आएंगे बेटा Kepler's law of planetary motion. क्या आपने कभी ये चीज सोची कि किस तरीके से सारे के सारे प्लैनेट्स जो हैं वो सन के अराउंड रिवॉल्व कर रहे हैं, और वो सन के अराउंड ही क्यों रिवॉल्व कर रहे हैं? कभी आपने सोचा? नहीं सोचा? डोंट वरी, ये जो तीन लॉज है ना बेटा केपलर के, वो मैं आपको इस सेशन में कराऊंगी और इन सारे सवालों के जवाब आपको दूंगी कि ऐसा क्यों है। ठीक है, वो हम इस सेशन में देखेंगे। नेक्स्ट आएंगे बेटा न्यूटन का थर्ड लॉ ऑफ मोशन। ठीक है, न्यूटन का third law of motion and gravitation, and gravitation, and gravitation. Gravitation क्यों बेटा? क्योंकि न्यूटन का जो थर्ड लॉ था ना, क्या था न्यूटन का थर्ड लॉ? कि भाई अगर आप कोई एक्शन कर रहे हैं तो आपको इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन उसके लिए मिलेगा। ये था न्यूटन का थर्ड लॉ। अब वो gravitation से किस तरीके से मेल खा रहा है, हम्म, ऐसी क्या चीज है जो वो आपस में रिलेट करेंगे? तो स्टूडेंट्स वो चीज मैं आपको कहां पर सिखाऊंगी, वो मैं आपको सिखाऊंगी इस वाले सेशन में। फिर नेक्स्ट वाले में बेटा हम लोग देखेंगे फ्री फॉल। फ्री फॉल मतलब कि अगर आप किसी ऑब्जेक्ट को ऊपर से ड्रॉप करते हैं तो वो फ्रीली कैसे गिर जाती है नीचे। जब आप किसी सर्टेन हाइट से उस ऑब्जेक्ट को नीचे ड्रॉप करेंगे तो हाउ वो कैसे गिर रही है नीचे। ठीक है, ये हम लोग इस सेशन में देखेंगे, बहुत अच्छे समझाऊंगी पूरा फ्री फॉल क्या होता है। नेक्स्ट आएंगे equations of motion for freely falling body. बेटा मैंने आपको मोशन की तीन इक्वेशन बताई थी, V is equals to U plus AT, S is equals to UT plus half AT square, V square is equals to U square minus 2S। ये सारी चीज मैंने आपको बताई थी। बस यहीं पर ही हमें क्या करना है बेटा, इन्हीं इक्वेशंस को रिलेट करना है बेटा किससे, न्यूटन की जो वो थी ना, मतलब कि ये जो फ्री फॉल वगैरह वाली जो चीजें थी, ठीक है, उनसे हम रिलेट करेंगे, ठीक है। तो मतलब कि जो इक्वेशन ऑफ मोशन आएंगी फॉर फ्रीली फॉलिंग बॉडी, उन्हीं तीन इक्वेशन को यूज कर कर हम लोग फ्रीली फॉलिंग बॉडी के लिए क्या बनाएंगे बेटा, एक इक्वेशन ऑफ मोशन को बनाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आएंगे मास और वेट। आपके दिमाग में हमेशा एक सवाल आता होगा, मास और वेट में मैम फर्क क्या होता है। मास होता है बेटा कोई भी ऑब्जेक्ट आपके पास है, उस ऑब्जेक्ट में कितना मैटर है। मैटर आपको पता है, ये चीज बहुत डिटेल में सिखाई है केमिस्ट्री के अंदर मैंने कि मैटर क्या होता है बेटा। मैटर होता है जिसका कोई मास हो जो किसी स्पेस को ऑक्यूपाई करे, है ना। तो मतलब अब वेट क्या होता है बेटा, weight is a force. Weight एक तरीके से फोर्स है बेटा। मास कभी जीरो नहीं हो सकता, बट वेट आपका जीरो हो सकता है। किस केस में हो सकता है वो भी मैं आपको इसी सेशन के अंदर बताऊंगी, so don't worry. Okay, next thrust and pressure. अगर मैं आपसे बोलूं बेटा प्रेशर क्या है, अब आप बोलेंगे मैम प्रेशर क्या है, जो भी हम फोर्स लगा रहे हैं किसी भी पर यूनिट एरिया पर, किसी भी एरिया पर, वो प्रेशर है फॉर श्योर। पर क्या आपको पता है कि कितना एरिया रिक्वायर्ड है, हमें कितने एरिया में कितना प्रेशर फील होगा, ये सब नहीं पता, डोंट वरी, नहीं पता तो मैं आपको इस सेशन में वो चीज सिखाऊंगी। फिर आते हैं बायोएंसी, ठीक है। अगर मैं आपसे बोलूं कि जब आप किसी ऑब्जेक्ट को पानी में डालते हैं, लिक्विड के ऊपर रखते हैं, तो वो फ्लोट करती है, हाँ करती है नहीं करती, या तो आप उसको पूरा डुबा दें या फिर आप उसको पार्शियली करें, तो वो सिंक कैसे कर रही है, हाँ वो सारी चीजें बेटा हम देखेंगे इसमें बायोएंसी में, बताऊंगी मैं आपको कैसे क्या होना है। समझ में आया वाला पॉइंट, इतना स्क्रीनशॉट लो आप इसका। ओके डन, आगे देखें, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये सब पढ़ना है टॉपिक। नेक्स्ट आता है आर्किमिडीज प्रिंसिपल। आर्किमिडीज प्रिंसिपल क्या है बेटा, आर्किमिडीज प्रिंसिपल आपको बताएगा, ये जो मैंने आपको बताया ना कि आपकी कोई भी चीजें फ्लोट कैसे कर रही हैं, सिंक कैसे कर रही हैं, है ना, नीचे कैसे बैठ रही हैं, ये सारी चीजों से ही रिलेटेड रहेगा आपका क्या, आर्किमिडीज प्रिंसिपल, ठीक है। नेक्स्ट आएंगे वाई ऑब्जेक्ट फ्लोट और सिंक। वही मैंने आपको बताया कि क्यों किसी लिक्विड में ऑब्जेक्ट फ्लोट या सिंक कर रही है, किस तरीके से एक शिप नहीं डूब पा रहा है, चल रहा है पानी पर अच्छे से। नेक्स्ट देखेंगे बेटा हम लोग डेंसिटी। डेंसिटी क्या होता है, मैंने आपको ये चीज बताई, डेंसिटी होता है कि आपने कितना मास, ठीक है, आ, कितने कम वॉल्यूम में पैक कर रखा है, दिस इज कॉल्ड डेंसिटी। अब आपको पता है ऑब्जेक्ट हैवी होते हैं, लाइट होते हैं। आप कैसे बोलते हैं कोई ऑब्जेक्ट हैवी है या ऑब्जेक्ट लाइट है बेटा, आप ये बोलते हैं बिकॉज ऑफ द डेंसिटी, ठीक है, समझ में आया, मास बाई वॉल्यूम। नेक्स्ट आएंगे बेटा, यहां पर आकर आपका एक्सप्लेनेशन पार्ट पूरी तरीके से खत्म हो चुका होगा फॉर दिस चैप्टर, ठीक है। उसके बाद बेटा हम लोग क्या देखेंगे, उसके बाद हम लोग देखेंगे ncert के, जल्दी बताइए क्वेश्चन आंसर्स, और उसमें बेटा जो ब्लू कलर के क्वेश्चन आंसर है वो किसमें कंसिडर हो जाएंगे आपके, इंटेक्स्ट क्वेश्चंस में। किसमें कंसिडर होंगे आपके, वो इंटेक्स्ट क्वेश्चन में कंसिडर होंगे। फिर नेक्स्ट हम लोग देखेंगे बेटा ncert सॉल्यूशंस। ncert सॉल्यूशंस क्या होते हैं बेटा, एक्सरसाइज। क्या Exercise is the ncert solutions. Next आएंगे बेटा आपके assertion and reason based questions, ठीक है। Assertion and reason based question को बेटा हम लोग यहाँ पर देखेंगे। आपको पता है हर चैप्टर के आते हैं मेरे, तो इसके भी आएंगे क्योंकि कंपटीशन बेस्ड हो चुका है एग्जाम आपका। फिर बेटा हम लोग देखेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। क्या देखेंगे हम लोग यहाँ पे? मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को देखेंगे, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, फॉर द चैप्टर, क्योंकि अब आपको पता है बेटा अगर आपको एक्सप्लेनेशन पार्ट आता है तो आप असर्शन रीजन और एमसीक्यूज को तो इजिली डील कर सकते हैं। फिर हम लोग देखेंगे बेटा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, एमआईक्यूज। आपको पता है हर चैप्टर के आते हैं मेरे, एंड एट द एंड आपका चैप्टर मास्टर हो जाएगा कंप्लीट चैप्टर रिवीजन के साथ, क्योंकि आपको पता है बेटा जितना भी आप मेरे साथ डिटेल में पढ़ते हैं उसका एक क्रिस्प और आप बोल सकते हैं लिटिल वर्जन आपको कहाँ मिलता है बेटा, आपको मिलता है कंप्लीट चैप्टर रिवीजन के अंदर। तो स्टूडेंट्स इसी के साथ मैं सेशन को यहीं पर ही एंड कर रही हूँ। आई होप आपको अच्छे से ये सेशन समझ में आ चुका है, आपको पता चल चुका है कि आपको इस चैप्टर के अंदर क्या-क्या चीजें पढ़नी है। अगर समझ में आया है तो जल्दी से रेड हार्ट को कमेंट करिए और सेशन को भी लाइक कर दिए। आप अपनी ड्यूटी निभा लिया करिए, है ना, आप, अ, ड्यूटी निभाएंगे तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा, मैं और भी अच्छे सेशंस लेकर आऊंगी। तो स्टूडेंट्स इसी के साथ मैं सेशन को यहीं पर ही एंड कर रही हूँ। आपको पता है कि Magnet Brains is the only platform in India where you can find, uh, the free courses, है ना, uh, वेल डिजाइन कोर्सेज। और अगर आप, uh, cbse बोर्ड से आते हैं बेटा, हम लोग आपको केजी से लेके क्लास 12 तक की free of cost classes provide कराते हैं। और अगर आप लोग स्टेट बोर्ड से आते हैं जैसे कि MP board, UP board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board, तो हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं बेटा 6 से लेके क्लास 12 तक की free of cost classes. Students अगर आपको ई बुक्स एंड E-Notes चाहिए then the link is given in the description box, जाइए और जल्दी से उसको ग्रैब कर लीजिए। और आप हमें फॉलो कर सकते हैं बेटा through YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. जल्दी से जाइए और हमें यहाँ से फॉलो भी कर लीजिए, क्योंकि आपको पता है कि कहाँ से आपको हाई क्वालिटी कंटेंट मिल सकता है। तो जब तक अपना ख्याल रखिएगा और बने रहेगा मेरे साथ Magnet Brains पर। अगले सेशन में मिलूंगी जहां पर gravitation को और भी ज्यादा डिटेल में सीखेंगे। Thank you so much.